थोड़ा सा क्विक यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ मैं। अपडेट कुछ लोग पूछ रहे थे कि भाई KALKI को लेके KRK ने क्या कहा है, आ, वो पॉजिटिव बात करी या निगेटिव बात करी उसको लेके। देखो, मैंने उसका एक ट्विटर रिव्यू देखा, उसने बोला है ब्रह्मास्त्र 2 है KALKI, पर उस रिव्यू में मुझे ये नहीं लग रहा है कोई भी एंगल से कि वो मूवी को बोरिंग या ख़राब बोल रहा है। एक ही रिव्यू देखा है मैंने, एक ही, बाकी उसके कोई ट्वीट रिव्यूज़ अगर होंगे, उसने बुराई की होगी तो मुझे नहीं पता, मैं उसके वीडियोस नहीं देखता हूँ। कभी-कभी कॉमेडी मन बहलाने के लिए बहुत पहले देखता था, कभी-कभी भी देखता हूँ, पर मुझे पता नहीं कि उसने अच्छा बोला या बुरा बोला है। पर उसका जो ब्रह्मास्त्र 2 वाला एंगल है उसको लेके मैं एक बात कह सकता हूँ कि उसने फिल्म को अच्छा भी नहीं बोला, बुरा भी नहीं बोला। उसने इस टाइप का रिव्यू दिया है कि आप लोग डिसाइड कर लो कि अच्छी है या बुरी। उसने ये बोला है ब्रह्मास्त्र 2 है ये, वहाँ पे रणबीर कपूर, AMITABH BACHCHAN और आलिया विलन्स के खिलाफ होती है, यहाँ पे दीपिका, AMITABH BACHCHAN और Prabhas विलन्स के खिलाफ है। ऐसा उसने छोटा सा इजी रिव्यू ऑफ KALKI दिया है। देखो क्या है कि उसके रिव्यू को लेके मैं कहूँगा कि उसने कोई क्रिटिसाइज तो नहीं किया है। हाँ, अगर वो बंदा ट्विटर पे कुछ और बोलता होगा और वीडियो में कुछ और बोलता होगा तो मुझे नहीं पता। अगर उसने रिव्यू में मज़े लिए होंगे तो मुझे पता नहीं, सो मुझे माफ़ कर देना। बाद में ये मत बोलना भाई उसने तो सच में मज़े लिए, आप उसको क्या साइड ले रहे हो। मैं उसका ट्विटर रिव्यू जो था वो पढ़ के बोल रहा हूँ कि उसने अच्छा भी नहीं बोला, बुरा भी नहीं बोला। अब इसमें उसने एक तंज भी कसा है, वो बोल रहा है कि ये ब्रह्मास्त्र 2 है। अब ब्रह्मास्त्र के वक्त शायद उसने ब्रह्मास्त्र को रोस्ट किया था या नहीं मुझे वो याद नहीं है, समोसा उसको करण जौहर का मिला था या नहीं, तो उसके अकॉर्डिंग डिसाइड कर लो आप कि उसने क्रिटिसाइज़ किया या नहीं। और मुझे वो नहीं लगा है उतना ज़्यादा इस बार कि भाई उसने कोई क्रिटिसाइज़ किया। कुछ इक्के दुक्के यूट्यूबर्स को छोड़ दो, बाकी KALKI का बहुत पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिला है, वो देख के बहुत अच्छा लगा हिंदी रिव्यूअर्स की तरफ से भी। तो ये बहुत प्लस पॉइंट है, बहुत बड़ा, कि हिंदी रिव्यूअर्स ने बहुत अच्छे रिव्यूज़ दिए हैं। तेलुगु ने तो दिए ही है, तेलुगु वाले तो कुछ तेलुगु वालों ने भी अच्छे नहीं दिए हैं, हाँ, वो थोड़ा सा अल्लू अर्जुन फैंस वगैरह, महेश बाबू फैंस हो सकते हैं वो। पर मूवी अगर आप ध्यान से देखोगे ना, सेकंड हाफ देखने के बाद आप इतना ज़्यादा सेटिस्फाई हो जाते हो ना कि आप इट्स लाइक कि भाई चलो भाई we are satisfy with the movie after first half. Second half बहुत तगड़ा और पावरफुल है, जो अगर नहीं होता तो कुछ भी हो सकता था मेरे भाई। एनीवेज तो मैं ये कहूँगा कि ओवरऑल PUBLIC REACTIONS अच्छे हैं। इसका नाम इसीलिए स्पेशली लिया कि कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई इसके रिव्यू, इसका रिव्यू को लेके मैं एक ही बात कहूँगा कि ये फिफ्टी फिफ्टी वाली एंगल पे है अभी, कि मतलब अगर मूवी ब्लॉकबस्टर जाती है, जो कि अच्छा अगर थाउजेंड करोड़ प्लस जाती है, तो बंदा थोड़ा बहुत इस फेवर में आ जाएगा। अगर मूवी थोड़ा सा स्ट्रगल करने लगती है तो अचानक डायरेक्ट अटैक कर देगा। तो इसके रिव्यू पे भरोसा मत करो, मतलब ठीक है इसने फिल्म देखी होगी, इसने शायद पसंद तो किया है फिल्म को, ऐसा लग रहा है। मैंने उसका वीडियो नहीं देखा, वीडियो में क्या बोला है कंफर्म कमेंट में बता देना, अच्छा बोला है या बुरा बोला है। और बाकी कुछ रिव्यूअर्स ने अच्छा ही बात किया है, कुछ अनएक्सपेक्टेड रिव्यूअर्स है जो मुझे लगा था KALKI को रोस्ट करेंगे, उन्होंने भी अच्छी रिव्यू दी है। आपको पता है किन लोगों के बारे में बोल रहा हूँ, आप समझ जाओ। पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला है, फिल्म सक्सेसफुल होने के ज़्यादा चांसेस है, टेंशन ना लो।